Hello and welcome to Global Academy. आज है 03 July 2020। देखते हैं आज के तमाम Current Affairs और इनसे रिलेटेड जितने इंपॉर्टेंट फैक्ट्स होंगे वह हम डिस्कस करेंगे। अगर आपको इस वीडियो की PDF चाहिए होगी <clears throat> तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, वहाँ से आप इसकी PDF डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक भी मैंने दिया हुआ है। जिन बच्चों ने अभी तक टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया वो टेलीग्राम भी ज्वाइन कर लें, क्योंकि टेलीग्राम में भी मैं PDF ड्रॉप कर लेता हूँ। वहाँ आपको एक बेनिफिट है कि तमाम PDF आपको एक साथ मिल सकती हैं। तो लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन भी पूछूंगा जिसका आपको आंसर करना होगा। So let's begin with the first question. National Doctors Day is celebrated on, राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस ये कब मनाया जाता है? तो 1 जुलाई को नेशनल डॉक्टर्स डे सेलिब्रेट किया जाता है। और डॉक्टर्स डे 1 जुलाई को ही क्यों सेलिब्रेट किया जाता है? क्योंकि ये 1 जुलाई जो है ये बर्थ एंड डेथ एनिवर्सरी है डॉक्टर बिधन चंद्र राय, राय बिधन चंद्र राय, ये इनका डेथ एंड बर्थ डे है 1 जुलाई। और ये डॉक्टर बिधन चंद्र राय ये कौन थे? He was a great physician and also the second chief minister of West Bengal. तो इस साल का जो थीम था 1 जुलाई का, the theme of National Doctors Day 2020 is lessen the mortality of COVID nineteen. तो ये इसका नेशनल डॉक्टर्स डे का इस साल का थीम है 2020 का, तो ये आपको याद रखना है। Next question, which country has announced to take the first tourist to space walk by 2023? किस देश ने 2023 तक पहले पर्यटक को स्पेस वॉक पर ले जाने की घोषणा की है? तो अभी हाल ही में रशिया की एनर्जी एनर्जी स्पेस कॉरपोरेशन ने ये अनाउंसमेंट की है कि that it is to take the first tourist on a space walk in 2023। तो वो पहले टूरिस्ट को स्पेस वॉक के लिए ले जाने वाले हैं 2023 तक। तो रशिया ने अनाउंसमेंट की है। तो रशिया से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देख लेते हैं। रशिया ये है ग्लोब के अंदर रशिया, यहाँ नीचे इंडिया, इसके एग्जैक्ट नॉर्थ में है यहाँ चाइना और उसके पीछे नॉर्थ में है Russia. It is the largest country in the world by area. Capital यहाँ की मॉस्को। प्रेसिडेंट यहाँ के व्लादिमीर पुतिन, प्राइम मिनिस्टर यहाँ के एंड्रे बोलेसोव एंड करेंसी यहाँ के Russian rouble. Next question, who has recently been appointed as the first female lieutenant general of Pakistan Army? हाल ही में पाकिस्तान की सेना की पहली महिला लेफ्टिनेंट जनरल के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो अभी हाल ही में निगार गौहर ये पाकिस्तान की फर्स्ट फीमेल लेफ्टिनेंट जनरल बनी है। तो ये है निगार गौहर, जिनको अभी हाल ही में पाकिस्तान आर्मी का लेफ्टिनेंट जनरल बनाया गया है। तो उसके अलावा पाकिस्तान आर्मी की अगर बात की जाए, कमर जावेद बाजवा ये इस वक्त current chief of army staff हैं पाकिस्तान आर्मी के, और ये टेंथ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं। तो आर्मी की अगर बात की जाए तो इस वक्त वर्ल्ड में जो सिक्स नंबर पे ये है, पाकिस्तान आर्मी सिक्स नंबर पे है और नंबर वन पर है चाइना, यानी सबसे ज़्यादा जो एक्टिव पर्सनल्स हैं उसमें नंबर वन पर आ रहा है चाइना। Twenty one point eighty three lakh हैं इसमें एक्टिव पर्सनल्स। नंबर टू इसमें रैंक कर रहा है इंडिया, यानी सबसे बड़ी आर्मी। नंबर थ्री पर है यूनाइटेड स्टेट्स और सिक्स नंबर पर है इसमें पाकिस्तान आर्मी। तो पाकिस्तान से रिलेटेड कुछ और इम्पॉर्टेंट फैक्ट्स देख लेते हैं। मैप के अंदर ये है यहाँ ग्रीन कलर में पाकिस्तान, कैपिटल यहाँ की इस्लामाबाद। पाकिस्तान के प्रेसिडेंट है Arif Alvi, prime minister Imran Khan, currency यहाँ के Pakistani rupee. Pakistan has the six largest standing armed forces, पीछे मैंने बताया। उसके अलावा Radcliffe line was the boundary demarcation line between India and Pakistan. तो इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान जो बाउंड्री लाइन है उसको रेड क्लिफ लाइन कहा जाता है। तो और उसके अलावा जो एल ओ सी लाइन है वो इंडियन जो इंडिया का जम्मू एंड कश्मीर है उसकी और पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर के की बीच की जो बाउंड्री है उसको एल ओ सी कहा जाता है। और पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जो लाइन है उसको बोलते हैं रेड क्लिफ लाइन। उसके अलावा Durand line, it is a boundary line between Pakistan and Afghanistan. Then Hindenburg line, ये फ्रांस और जर्मनी के दरमियान है। McMahon line between China and India at Arunachal Pradesh में है। तो और यहाँ लद्दाख और लद्दाख में भी चाइना के साथ मिलती है बाउंड्री, तो वहाँ उसको बोलते हैं एल ए सी। और अरुणाचल प्रदेश में वहाँ बोलते हैं उसको मैकमोहन लाइन। उसके अलावा नॉर्थ एंड साउथ कोरिया के दरमियान जो बाउंड्री लाइन है उसको थर्टी एट्थ पैरेलल कहा जाता है। तो ये तमाम चीज़ें आपको याद रखनी है। Next question, India has banned how many Chinese mobile apps to protect its sovereignty and integrity? Bharat ने अपनी संप्रभुता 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 और अखंडता की रक्षा के लिए कितने चीनी मोबाइल ऐप्स पर प्रतिबंध लगाया है? तो अभी हाल ही में इंडिया ने अपनी सॉवरेनिटी और इंटीग्रिटी को प्रोटेक्ट करने के लिए 59 ऐप्स को बैन किया है। तो ये आपको नंबर याद रखना है। इसमें जो मेजर जो है वो हैं TikTok, SHAREit, WeChat and Cam Scanner. ये इसमें जो मेजर ऐप्स हैं, मोबाइल ऐप्स हैं, ये इसमें आ रही हैं। India has banned 59 Chinese mobile apps that are prejudicial to sovereignty and integrity of India, defense of India, security of state and public order. The ban was imposed by the Ministry of Information Technology. तो ये आपको याद रखना है। 59 ऐप्स को अभी हाल ही में बंद किया गया है, जिसमें खास खास TikTok, SHAREit, WeChat and Cam Scanner, ये इनको आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आओ बात करें tele counselling helpline has been launched in. आओ बात करें टेली काउंसलिंग हेल्पलाइन ये अभी शुरू की गई है। तो ये कहाँ कौन सी स्टेट या यूनियन टेरिटरी में शुरू की गई है? तो जम्मू कश्मीर में अभी हाल ही में आओ बात करें ये टेली काउंसलिंग हेल्पलाइन शुरू की है। जम्मू कश्मीर में जो directorate of school education Jammu है, उन्होंने ये हेल्पलाइन शुरू की है for the students who feel depressed about the और distressed due to unfavourable board results. तो अभी हाल ही में बोर्ड के रिजल्ट्स आए हैं, तो जो बच्चे उसमें कुछ डिप्रेस्ड या डिस्ट्रेस्ड फील कर रहे हैं उसके अनफेवरेबल बोर्ड रिजल्ट से, तो उनके लिए ये टेली काउंसलिंग हेल्पलाइन ये लॉन्च की गई है, जिसका नाम रखा गया है आओ बात करें। तो ये आपको याद रखना है कि आओ बात करें ये किसने लॉन्च की है, जम्मू एंड कश्मीर में directorate of school education Jammu ने। तो जम्मू एंड कश्मीर से रिलेटेड कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। जम्मू कश्मीर का cultural and Geography. The Dhumal is the famous dance in Kashmir valley. Women perform the Rauf and other traditional folk dance. उसके अलावा यहाँ का जो cultural music and dance like one one, Rauf, carpet, shawl weaving and Koshur Sufiana forms a very important part of Kashmiri identity. ये तमाम चीज़ें आपको याद रखनी है। कश्मीरी लैंग्वेज की बात की जाए, it is an Indo Aryan Dravidian sub group language close to Avestan. Rice यहाँ का मोस्ट कॉमन स्टेपल फूड है कश्मीर का। यहाँ के कुछ ट्रेडिशनल ड्रेस हैं जैसे pheran, then unique copper kettles like samovar जो uh, नमकीन चाय को सर्व करने के लिए यूज़ की जाती है। देन कुछ फायर पॉट्स हैं रैप्ड इन वोवन विकर जिसको कांगड़ी कहा जाता है, जिसको फेरन के अंदर से uh, रखा जाता है और आग सेकने में काम आती है, ये इसको कांगड़ी कहा जाता है। Then handicraft, walnut furniture, souvenirs are some uncommon things. यहाँ वुलर लेक है, that is one of the largest fresh water lake in Asia. State animal यहाँ का हुंगुल है और स्टेट बर्ड है यहाँ का ब्लैक नेक्ड क्रेन, लेकिन ये ब्लैक नेक्ड क्रेन ये लद्दाख में पाया जाता है, तो अब बहुत जल्दी यहाँ का स्टेट बर्ड चेंज होने वाला है। स्टेट फ्लावर लोटस है एंड स्टेट ट्री यहाँ का चिनार। तो ये तमाम इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं क्लास फोर्थ के लिए, खास करके ये इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, इनको याद रखना है। स्टूडेंट्स, मैं कोशिश कर रहा हूँ कि Current Affairs के साथ साथ आपकी ये तमाम चीज़ें चलती रहें, जैसे इंडियन ज्योग्राफिया हो, इंडियन History हो, पॉलिटिकल साइंस हो, कल्चर हो, और भी बहुत सारी चीज़ें इसमें ऐड करने की कोशिश, ताकि आपको जो है इसका बेनिफिट हो। Current Affairs के साथ साथ आपका जनरल नॉलेज भी पूरा साथ साथ चलता रहे, उसमें भी आप mastery आपको हासिल हो। सो नई व्यूअर से रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स में इन वीडियोज़ को सर्कुलेट भी करें ताकि वो भी इसका बेनिफिट उठा सकें। Next question, which city has been included in the list of world's top 30 startup ecosystems? दुनिया की शीर्ष तीस स्टार्टअप इकोसिस्टम की सूची में किस शहर को शामिल किया गया है? तो अभी हाल ही में बेंगलुरु को जो वर्ल्ड की थर्टी टॉप स्टार्टअप इकोसिस्टम थे उनमें इनको ऐड किया गया है। तो what is startup ecosystem? It is found by the people startups in various stages and various types of organizations in a location interacting as a system to create and scale new startup companies. तो इंडिया इस वक्त वर्ल्ड के अंदर सेकंड लार्जेस्ट स्टार्टअप इकोसिस्टम जो है वो इस वक्त इंडिया के अंदर है। इंडिया है second largest startup ecosystem in the world.
तो बेंगलोर की बात की है, बेंगलोर इसमें टॉप पर आया है, वर्ल्ड थर्टी लिस्ट में आया है, टॉप थर्टीज़ लिस्ट में आया है बेंगलुरु। तो Bengaluru it is the capital of Indian state Karnataka. तो यहाँ कुछ इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क्स हैं जैसे बैनरघाटा नेशनल पार्क है। उसके अलावा कर्नाटका की बात की जाए तो बांडीपुर नेशनल पार्क कर्नाटक की काफ़ी इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है। Then next question, which Indian umpire has been included in the ICC elite panel. तो ये हिंदी में थोड़ा सा लिखने में गलत हो गया। अभी हाल ही में आईसीसी एलाइट पैनल में इंडिया के किस अंपायर को इंक्लूड किया गया है? तो नितिन मेनन, ये है नितिन मेनन जिनको अभी हाल ही में आईसीसी एलाइट पैनल में इंक्लूड किया गया है। तो आईसीसी एलाइट पैनल एम्पायर्स ये कौन है? इनको इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल अपॉइंट करती है to officiate test matches and one day internationals around the world. World Indian, तो ये पूरी दुनिया के अंदर जो भी टेस्ट मैचेस और वन डे इंटरनेशनल्स है उनको ऑफिशिएट करने के लिए इनको इलेक्ट किया जाता है। तो इंडियन क्रिकेटर ये जहाँ तक नितिन मेनन की बात है, he is an Indian cricketer and umpire, he is right handed batsman representing Madhya Pradesh. तो ये मध्य प्रदेश को रिप्रेजेंट करते हैं as a right handed batsman. Next question, separatist Kashmiri leader Syed Ali Geelani has quit which political front? अलगाववादी कश्मीरी नेता सैयद अली शाह गिलानी ने किस राजनीतिक मोर्चे को छोड़ दिया है? तो अभी हाल ही में सैयद अली शाह गिलानी ने हुर्रियत कॉन्फ्रेंस, ये जो कि पॉलिटिकल फ्रंट है जम्मू एंड कश्मीर का, उसको छोड़ दिया है। Syed Ali Geelani has quit Hurriyat Conference, the biggest separatist political front in the Kashmir, और इनकी एज इस वक्त नाइन्टी प्लस में है ये। तो ऑल पार्टीज़ हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की बात की जाए या इसको तहरीक हुर्रियत भी कहा जाता है, it is alliance of twenty six political, social and religious organisations formed on 9 March 1993 as a united political front to raise the cause of Kashmiri separatism in the Kashmir conflict. तो कश्मीरी सेपरेटिज्म को रेज करने के लिए ये फ्रंट बनाया गया है। इसके लीडर हैं इस वक्त मीरवाइज़ उमर फारूक, फाउंडर हैं इसके मीरवाइज़, फाउंडर भी इसके मीरवाइज़ उमर फारूक ही, और इस it was founded 1993। First convener हैं इसके Mahmood Ahmad Sagar. Next question, which is the first country to control locusts by drones? Drone द्वारा टिड्डियों को नियंत्रित करने वाला पहला देश कौन बना है? तो ये है टिड्डी, जिसका भी हाल ही में आपने देखा होगा टीवी पर काफ़ी चर्चा में थी। ये ये कीड़ा है, होता है एक लोकास्ट जिसको कहते हैं, जिसको टिड्डी कहते हैं हिंदी में, तो काफ़ी न्यूज़ में रहा है। तो ये इंडिया ने इसको कंट्रोल करने के लिए, India has become the first country to control the locust by drones. तो इंडिया ये फर्स्ट कंट्री बनी है।
तो ये जो लोकास्ट है इन्होंने इंडिया के अंदर बहुत क्रॉप्स की और एग्रीकल्चरल डैमेज बहुत ज़्यादा की है, which can lead to famine and starvation. और ये जो डैमेज हुई ये राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, पंजाब और महाराष्ट्र इन स्टेट्स में हुई है। तो ये है वो लोकास्ट जिसने ये डैमेज की है। तो इसके बारे में आ, कुछ साइंटिफिक इंफॉर्मेशन, साइंटिफिक क्लासिफिकेशन। इसका साइंटिफिक नेम है सिकिस्टोसेरका ग्रेगारिया, ये आपको नाम याद रखने हैं। फैमिली है Acridiidae, class Insecta, higher classification Schistocerca और ऑर्डर इसका ऑर्थोपेट्रा और फाइलम इसका आर्थ्रोपोडा। तो ये आपको इसकी क्लासिफिकेशन रखनी है याद, काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ में रहा ये काफ़ी, इसलिए इसके बारे में क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं आपसे। Next question, which state government has announced the launch of Adarsh police station scheme? किस राज्य सरकार ने आदर्श पुलिस स्टेशन योजना शुरू करने की घोषणा की है? तो अभी हाल ही में छत्तीसगढ़ ने आदर्श पुलिस स्टेशन स्कीम लॉन्च करने की घोषणा की है। और ये आदर्श पुलिस स्टेशन क्या है, इसको खोलने के लिए कुछ पैरामीटर्स रखे गए हैं, जैसे conduct of police station incharge, उसका कैसा कंडक्ट रहना चाहिए, और जो भी उसमें स्टाफ है पुलिस स्टेशन के अंदर जो स्टाफ है उनका बिहेवियर अच्छा होना चाहिए, उनका कंडक्ट अच्छा होना चाहिए। उसके अलावा जो विक्टम्स हों या वुमेन या चिल्ड्रन हों, they can speak out their problems at police station. Police station में वो आराम से अपनी प्रॉब्लम्स को रख सकते हैं विदाउट एनी फियर। और इसमें maintenance of record should be up to the mark. तो ये तमाम चीज़ें इसमें पैरामीटर्स रखे गए हैं for the launch of Adarsh police station scheme. तो ये थे आज के Current Affairs. अब छत्तीसगढ़ में ये लॉन्च किया गया है, तो छत्तीसगढ़ से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देख लेते हैं। Present state of Chhattisgarh was carved out of Madhya Pradesh on November 2000। तो इसको मध्य प्रदेश से अलग किया गया है। तो यहाँ है ये मैप के अंदर छत्तीसगढ़, और फॉर्मेशन हुई थी इसकी फर्स्ट नवंबर 2000। देन इसकी कैपिटल है रायपुर, गवर्नर यहाँ के अनुसुईया उइके, चीफ मिनिस्टर यहाँ के भूपेश बघेल। देन यहाँ कुछ इंपॉर्टेंट रिवर्स हैं जैसे महानदी, शिवनाथ रिवर। देन कुछ इंपॉर्टेंट लेक्स हैं जैसे डलपत लेक है, देन गंगा मुंडा लेक है, इंदिरा सरोवर एंड बुद्धा तालाब, ये इंपॉर्टेंट लेक्स है छत्तीसगढ़ के। उसके अलावा यहाँ कुछ reserves of bauxite, limestone and quartzite भी अवेलेबल हैं। Chhattisgarh is the only state in India that produces tin tin concentrates भी यहाँ पाए जाते हैं। It is the only state जहाँ टिन कंसनट्रेट्स पाए जाते हैं छत्तीसगढ़ के अंदर। तो यहाँ का स्टेट एनिमल है वन भैंसा या वाइल्ड एशियन बफेलो जिसको कहते हैं। स्टेट बर्ड है यहाँ का पहाड़ी माइना या हिल मैना। स्टेट ट्री है यहाँ का साल।
तो यहाँ कुछ इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क्स भी हैं, जैसे Indravati national park, Kanger valley national park, Goru Ghasi national park. तो यहाँ का जो फेमस डांस है वो है पंथी डांस। Then रोत नचा, it is also traditional folk dance usually done by Yadavs. तो ये आपको डांस भी याद रखने हैं क्योंकि कल्चर से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। देन फोक सॉन्ग है यहाँ का, कुछ फोक सॉन्ग्स हैं जैसे सॉन्ग फॉर चिल्ड्रन, उसको लोरिया कहा जाता है। Festival folk songs of Chhattisgarh, जैसे सो सॉन्ग है, ये दीपावली में इसको गाया जाता है। दोहे ऑफ रोट नच्चा, ये भी दीपावली के लिए गाया जाता है। Then chair Chera song to welcome the new crops. तो ये थे कुछ about the culture of Chhattisgarh. तो ये थे आज के तमाम Current Affairs और इनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। कल मैंने आपसे एक क्वेश्चन पूछा था, उसका आंसर मैं देता हूँ। Who will host the F I F A women's world cup 2023? FIFA महिला विश्व कप 2023 की मेज़बानी कौन करेगा? तो both Australia and New Zealand they will host the women's world cup 2023। तो अक्सर लग-, लगभग तमाम बच्चों ने इसका करेक्ट आंसर किया है। देखते हैं आज, आज का question, question of the day. For which month India is going to become United Nation Security Council president? किस महीने के लिए Bharat United Nation Security Council अध्यक्ष बनने जा रहा है? तो ये नीचे डेट्स दी हुई, इनमें आपने इसका करेक्ट ऑप्शन बताना है। सितंबर 2021, अगस्त 2021, नवंबर 2021 या जुलाई 2021। इसमें करेक्ट ऑप्शन आपने डिस्क्रिप्शन में बोलना है। तमाम बच्चे कोशिश करें इसमें आंसर करने की, क्योंकि इसमें फिर आपको याद भी रहेगा। तो लास्ट पे मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगा कि आप अपने तमाम फ्रेंड्स में इन वीडियोस को और सोशल मीडिया ग्रुप्स में इसको शेयर करें। और नई व्यूअर से रिक्वेस्ट है Global Academy को सब्सक्राइब करें, लाइक भी करें और शेयर भी करें। Okay, thanks, best of luck and as always God bless you all.